नमस्कार दोस्तों, एक बार ठेश्टे स्वाकाते हामारी इस यूट्व क्यनल Modern Technology में, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Formtech साट के बाड़े में, वैबसे Farmtech साट दो वेरियंट में आता है PowerMex, एक SuperMex पर आज की इस वीडियो में हम PowerMakes वेरियंट के बारे में तो दोस्तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो देखते हैं हमको ट्रेक्टर में फाम टेक की ब्रैंडिंग मिल जाती है उसके नीचे पावर मैक्स की ब्रैंडिंग मिल जाती है और उसके आगे देखे तो हमको 60 की ब्रैंडिंग मिल जाती है और उसके नीचे हमको T20 की ब् लाइन पंप देखने को मिलता है साथ ही में हम इसके एंजिन की बात करें तो हमको 55 HP का एक बहुत सक्तिसाले एंजिन इस ट्रेक्टर में देखने को मिलता है जो कि अपनी पावर 2000 रेटेड आर्पीम पे डिलेवर कर देता है साथ ही में हम इसके एंजिन केपिसिटी की बात कर वहीं हमको एक डीजल फिल्टर मिलता है जो की बहुत लेटेस्ट टेकनोलोजी का दिया गया है इस ट्रेक्टर में तो दोस्तो हम इसके क्लच की बात कर ले तो कंपणी हमको इसमें डॉल क्लच देती है Dual Clutch का मीनिंग यह है कि आपको Tractor का Clutch अलग से मिलेगा साथी में PTO का Clutch अलग मिलेगा जो आप वीडियो में देख रहे हैं साथी में इसको हम Independent Clutch भी कहा जाता है पहले इसमें Dual Clutch आते थे और Dual Clutch की वीडियो हमने iButton में दी है तो दोस्तो हम इसके Gearbox की बात करें तो इसमें हमको Solar Forward और 4 Reverse इस ट्रेक्टर में देखने को मिलते हैं T20 Gearbox के साथ में और हम इसके Constant Max Gearbox के साथ में हमको इसमें Real Side Shift Gearbox हमको इस ट्रेक्टर में देखने को मिलता है साथी में मैं आपको T20 Gearbox की डीटेल में जानकरी नहीं दे रहा हूँ क्योंकि इस वीडियो बहुत लंबी हो सकती है दोस्तो इसलिए अगर आपको T20 Gearbox की डीटेल में जानकरी चाहिए तो मुझे आप जरूर कॉमेंट करें फिर हम नई वीडियो बनाएंगे T20 के बारे में पूरी डीटेल में तो दोस्तो हम इसकी PTO के बारे में जान लें तो हमको 540 और Multispeed वाली PTO इस ट्रेक्टर में देखने को मिलती है साथी में हम इस PTO HP की बात करें तो उनपचास HP की हमको इस ट्रेक्टर में पीटियो देखने को मिलती है तो हमको इस ट्रेक्टर के कितने एंजिन आर्पियम पे मिलते है तो हमको इस ट्रेक्टर के एंजिन आर्पियम 1850 पे हमको PTO के आर्पियम 540 डेलेवर होते है तो दोस्तो हम इसके हैडरोलिक की बात कर लें तो हमको इसमें ADDC टाइप के हैडरोलिक देखने को मिलती है जो कि लाल लीवर जो हता है वो ड्राफ्ट का होता है और जो काला लीवर जो हता है वो पोजिशन का होता है तो काले लीवर से हम हमारी position को set कर सकते हैं और लाल लीवर से हम हमारी गहराई की position को set कर सकते हैं तो ये ADDC type के hydraulic बहुत अच्छी होती है हर tractor के लिए और हर tractor में आनी ही चाहिए है मेरे हिसाब से तो अगर आपको अच्छी लगे ये ADDC type के hydraulic तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और दोस्तो आगे हम इसके back end की बात करें तो हमको इसमें distributor देखने को मिल जाता है जो की company fitted बहुत बढ़िया रहता है साथे में हमको lever मिल जाता है उसको operate करने के लिए अब दोस्तो हम इसकी hydraulic की capacity की बात करें तो हमको इसमें 2500 kg की hydraulic मिलती है जो की एक 60 HP के tractor के सबसे बहुत जादा होती है और बहुत बढ़िया होती है भही हमको 3 point linkage मिलते हैं इसमें जो हम समारे 3 point से हमारी sensing को set कर सकते हैं तो यह भी बहुत बढ़िया देखने को मिला है स्टेक्टर में इसकी hydraulic की sensing को देखते हुए तो दोस्तो front view की हम बात कर लें तो हमको इसमें power steering dual acting वाला मिल जाता है साथी में हमको इसमें power steering के लिए एक अलग से tank मिल जाता है जो की हमारे tractor के oil में नहीं मिलता और power steering को oil अलग रहता है जिससे हमारे power steering में कोई भी problem नहीं आती है वहीं दोस्तो हमको इसमें पिछले tire 1698 के देखने को मिल जाते हैं और front tire और अगले tire की हम बात करें तो 75-16 के tire हमको आगे के देखने को मिलते हैं साथी में हम दोस्तो अब आगे features के बारे में जाता है इस tractor के तो दोस्तो सबसे पहले हम बात करें इसके care device की जो की एक बहुत बड़ी features देखने को मिला इस tractor में जिससे हमारे tractor में कोई भी problem हो तो हम direct engineer हों से बात कर सकते हैं कोई भी tractor में खरा भी आया तो direct इससे हम हमारे company के इंजिनियर हों से बात कर सकते हैं और हमारी जो problem है उसको solve कर सकते हैं तो दूसरा features दोस्तो यह है कि हमको इसमें battery box बाहर मिल जाता है दोस्तो साथ हमारा तीसरे features हमको digital instrument cluster देखने को मिला है और 14 features हमको इसमें mobile charge करने वाला socket भी देखने को मिला है तो दोस्तो इसमें बहुत बड़ी features देखने को मिले हैं और दोस्तो इसके प्राइस की जानकारी आपको चाहिए तो आप मुझे कॉमेंट करें साथी में अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें साथी में हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें में वेल आइकन को भी जरूर दवाजिस से आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले साथी में आप हमारे इंस्टाग्राम पेज याने Modern Technology Official को भी फॉलो कर सकते हैं उसकी लिंक में डिस्क्रिप्चिन में दे दिये साथी में इस ट्रेक्टर के बारे में आपको और कोई जानकरी चाहिए तो आप मुझे कॉमेंट कर सकते हैं साथ में इस वीडियो को आप लाइक करें और शेयर करें इस वीडियो को